तो क्या ये इंडिया का ब्राइटेस्ट Projector है? ऐसा इसकी स्पेसिफिकेशंस देख के तो लगता है। अब ये Projector काफी समय पहले लॉन्च हुआ था, मैंने सोचा क्यों ना इसको टेस्ट किया जाए। ये है Wzatco का A1 Projector। ये 1050 एनसी ल्यूमेंस के साथ में आता है और इसका कॉन्ट्रास्ट रेशियो है eight thousand is to one. तीन सौ इंच तक की स्क्रीन बना सकता है ये Projector और देखने में भी प्रीमियम लगता है। बॉक्स में warranty card, user manual, HDMI की केबल, पावर की केबल, इसके अलावा आपको यहाँ पे एक रिमोट कंट्रोल मिलता है और रिमोट के साथ में बैटरीज भी इंक्लूडेड है। रिमोट पे आपको फोकस के बटन्स मिल जाएंगे। वैसे ये Projector जो है ना Auto Focus Auto Keystone के साथ आता है, बट मोटराइज फोकस है तो आप उसको रिमोट से भी कंट्रोल कर सकते हैं। Projector में आगे आपको सेंसर मिलता है Auto Focus के लिए, लेंस के ऊपर कैप दे रखी है और ये एक बड़ा सा Projector है। यहाँ पे वेंट्स भी आपको काफी सारे मिल जाएंगे। हीटिंग इशू कैसे हैं वो हम आगे टेस्ट करेंगे। वुडन जैसा टेक्सचर यहाँ पे दे रखा है, तो यार नो डाउट देखने में तो यहाँ पे ये प्रीमियम सा फील होता है, फ्लैगशिप वाली फील कहीं ना कहीं आती है। बटन्स दे रखे हैं एक साइड में और ये बटन सारे टच कंट्रोल पे काम करते हैं और यहाँ पे बटन्स के ऊपर लाइट भी जलती है तो अंधेरे में भी इजीली ऑपरेट कर सकते हैं। मेरी टेस्टिंग में सारी बात करूंगा। पोर्ट्स की बात करें, पोर्ट्स बहुत सारे दे रखे हैं। ऑडियो का पोर्ट है, एवी का पोर्ट है, यूएसबी के दो पोर्ट्स हैं, HDMI के दो पोर्ट्स हैं और लैन का पोर्ट भी है इसमें। काफी समय पहले मैंने जेब्रोनिक्स का LP four thousand review किया था, वो एक बड़ा सा Projector था, बस इसको देख के भी मुझे उसकी याद आ गई। लेकिन इस Projector में आपको Auto Focus मिलता है। रिंग आप यहाँ पे देख सकते हैं कैसे आगे पीछे हो रही है। Auto Focus इसका फास्ट है नो डाउट, और इसका इंटरफेस यहाँ पे कुछ इस तरह से देखने को मिलता है। Search, home, apps, video, music, settings, ये सारे ऑप्शन ऊपर दे रखे हैं। मैंने इसमें गेम डाउनलोड किया था बीच बगी, लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि मेरे पास में जो गेम पैड था वो खराब हो चुका है और अब वो पेयर नहीं होता, तो मैं गेमिंग नहीं कर पाया इस पर। बाकी ये ऐप का लिए इसमें ऐप स्टोर दे रखा है, जैसे कि बाकी प्रोजेक्टर्स में देखने को मिल रहा है। प्ले स्टोर इसमें नहीं मिलेगा आपको, इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो अपने हिसाब से जो भी ऐप आपको डाउनलोड करनी है ना वो आप डाउनलोड कर सकते हैं। 300 इंच तक की स्क्रीन आप इससे बना सकते हैं। मेरे पास में उतनी जगह नहीं है तो उतना तो प्रोजेक्ट मैं नहीं कर सकता, लेकिन मैं ये कहूंगा कि 100-150 इंच पे भी अगर आप इसे प्रोजेक्ट करेंगे ब्राइटनेस अच्छी खासी मिलेगी। अच्छी खासी का मतलब काफी अच्छी खासी ब्राइट तो है ये Projector नो डाउट। अब यहाँ पे भैया लैग नहीं है किसी भी तरीके का, स्मूथ है और इसमें आप मीराकास्ट वगैरह आपको मिल जाएगा, अपना फोन की स्क्रीन आप कास्ट कर सकते हैं। full hd projector है ये, तो full H D videos YouTube पे चलाए मैंने, यहाँ पे बढ़िया तरीके से काम करते हैं full hd videos. और कलर की अगर एक्यूरेसी की बात करूँ ना तो कलर्स इसके अच्छे हैं और प्रोजेक्टर्स के हिसाब से जितने मैंने अभी तक रिव्यू किए हैं तो कलर की क्वालिटी आपको अच्छी मिल जाएगी। अब 100% एक्यूरेसी तो किसी भी Projector में अभी तक नहीं मिली है देखने को, लेकिन कलर्स इसके अच्छे दिखते हैं, कलर्स इसके ठीक हैं। ये Projector 4K को सपोर्ट करता है, लेकिन उसके लिए आपको जो है एक अलग से डिवाइस लगाना पड़ेगा। नीचे की तरफ में ये दे रखा है जिससे आप इसकी हाइट को एडजस्ट कर सकते हैं। सीलिंग माउंट का ऑप्शन मुझे इसमें नहीं दिखा कहीं भी।
इस projector में HDMI ARC का सपोर्ट तो मिल ही रहा है, साथ ही में इसमें Bluetooth का वर्जन 5.2 है। और यहाँ पे Bluetooth की क्विक सेटिंग में अगर जाना है ना तो रिमोट के ये दो बटन दबा के आप जो है पेयरिंग मोड पे जा सकते हैं और अपना कोई भी डिवाइस यहाँ पे आप पेयर कर सकते हैं, स्पीकर, गेम पैड, कुछ भी जो आप चाहें। इसके अंदर में आपको डुअल बैंड वाईफाई का सपोर्ट मिलता है और ये साथ में वाईफाई 6 को भी सपोर्ट करता है, तो ये अच्छी बात है। बाकी अगर आपने नेटफ्लिक्स चलाना है ना तो उसके लिए फिर आपको फायर टीवी स्टिक लगानी पड़ेगी, तभी मजा आएगा। और इस तरह का गेम खेलना है ना, जैसे मैंने डाउनलोड किया, तो गेम पैड लगाना पड़ेगा। रिकमेंड करूंगा 4K TV box certified वाला या फायर टीवी स्टिक ले लो। सेटिंग में चलते हैं एक बार में। सेटिंग में वाईफाई की सेटिंग, Bluetooth की सेटिंग, प्रोजेक्शन की सेटिंग में चलते हैं तो यहाँ पे आपको जो है automatic keystone, manual keystone, automatic focus, manual focus, digital zoom, ये सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। और डिजिटल जूम जो है ना बहुत ज़्यादा काम की चीज़ है, क्योंकि आपको कई बार स्क्रीन को एडजस्ट करना पड़ता है, तो ये सारे फीचर्स आपको इसके अंदर मिल जाते हैं और ये ठीक तरीके से काम भी करते हैं। बाकी करेक्शन सेटिंग्स भी आपको यहाँ पे मिल जाएंगी, आप अपने हिसाब से जो है करेक्शन कर सकते हैं। ऑटो तो है इसमें, अपने हिसाब से भी आप कर सकते हैं। सिस्टम अपडेट का ऑप्शन मिल जाता है, ऑनलाइन अपडेट वगैरह मैंने चेक कर लिया था तो मेरा projector जो है अप टू डेट है। HDMI ARC का ऑप्शन इसमें आ चुका है। पहले कुछ लोगों ने कहा था कि नहीं आता, क्योंकि मेरे पास कुछ पुराने कमेंट्स पड़े हुए हैं चैनल पे ऐसे। बाकी इसमें ये सारे ऑप्शन आपको मिल जाएंगे। ARC का ऑप्शन यहाँ पे आपको मिल जाता है, तो यहाँ से आप ऑन या फिर ऑफ कर सकते हैं अगर आपको अपना कोई भी डिवाइस इस पर कनेक्ट करना है साउंड वाला। Projector के अंदर मैंने 15 वाट के स्पीकर लगे हुए हैं और ये डॉल्बी DTS को सपोर्ट करता है। यहाँ पे एटमोस वगैरह का सपोर्ट आपको नहीं मिलने वाला। अब मैं बात कर लेता हूँ कि ये projector मेरे टेस्टिंग में कैसा रहा। पहली बात तो मैं ये कहूंगा कि यार 1050 ANSI lumens यहाँ पे लिखा हुआ है, तो यहाँ पे ना ब्राइट तो है ये projector, नो डाउट। अभी तक जितने भी projector मैंने रिव्यू किए हैं उनमें से ये सबसे ज्यादा ब्राइट projector है। बाकी इसमें किसी तरह का लैग नहीं मिलता, एंड्रॉइड 9 है इसमें, और यहाँ पे जो है यूट्यूब वगैरह ठीक से काम करता है। Auto Focus की बात करूं तो Auto Focus भी मुझे इसका ठीक लगा, फटाफट से जो है फोकस वगैरह हो जाता है। Auto Keystone में थोड़ी बहुत कभी कभार कमी लगती है तो वो आपको मैनुअली एडजस्ट करना पड़ेगा। बाकी projector की हीटिंग कैसी है, अभी यार गर्मी उतनी ज़्यादा हुई नहीं है, यहाँ पे बारिश वारिश हो रही थी, अभी फिलहाल में उतनी ज़्यादा हीटिंग इशू नहीं लगी। साउंड का आउटपुट लाउड है, साउंड बढ़िया मिलती है। अगर अगर आपको अलग से कोई स्पीकर कनेक्ट नहीं करने तो कोई दिक्कत नहीं है, projector में साउंड लाउड इनफ है और डिस्टॉर्शन नहीं है। कलर्स यहाँ पे काफी बढ़िया निखर के आते हैं, कलर्स की क्वालिटी मुझे यहाँ पे अच्छी लगी। तो डेफिनेटली आप 100-150 इंच पे अगर मूवी वगैरह एंजॉय करना चाहते हैं या फिर कोई और आप अपना डिवाइस लगा के गेम्स वगैरह खेलना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे जो है ना कलर्स काफी बढ़िया मिलेंगे, स्क्रीन की क्वालिटी बढ़िया मिलेगी। कॉर्नर इसमें ब्लर इशू मैंने नहीं देखा है 100 इंच तक की स्क्रीन पे, तो कॉर्नर ब्लर का इशू नहीं आएगा। बाकी 4 पॉइंट Keystone Correction का ऑप्शन तो है ही, अपने हिसाब से आप इसको एडजस्ट कीजिए तो आपको जल्दी से कॉर्नर में ज़्यादा ब्लर देखने को नहीं मिलेगा। तो ये projector ना सभी के लिए बढ़िया है, अगर घर में यूज़ करना चाहते हैं, ऑफिस में यूज़ करना चाहते हैं, प्राइस की बात करूं तो यार जिस प्राइस में ये आ रहा है, इस प्राइस में पोर्टेबल projector आ रहे हैं आजकल। अभी मैंने पिछला ही एक वीडियो दिया है, अगर आपको एक फुल साइज projector चाहिए आप इसके लिए जा सकते हैं। बत्तीस हज़ार रुपये इसका प्राइस चल रहा है इस समय अमेज़न पे, और मैंने जिसको जितना भी टेस्ट किया है दो चार दिन में, मुझे इसमें फ़िलहाल में ऐसे कोई इशू नहीं मिले। बस मेन बात यह है कि आपको एक अलग से फोर के टीवी स्टिक या फिर आपको फोर के टीवी बॉक्स लगाना पड़ेगा अगर आप HDR कंटेंट का मज़ा लेना चाहते हैं तो। बाकी ब्राइटनेस से आपको इसमें कोई शिकायत नहीं मिलने वाली, ब्राइटनेस आपको इस projector में सबसे बढ़िया मिलने वाली है प्राइस पॉइंट के अकॉर्डिंग। और ये projector देखने में भी काफी क्लासी सा लगता है, तो कह सकते हैं कि एक फ्लैगशिप projector है ये। और प्राइस पॉइंट के हिसाब से अगर मैं फ्लैगशिप projector इसे बोल रहा हूं तो प्राइस पॉइंट इसका काफी अच्छा है, यानी बत्तीस हजार रुपए में आपको एक ब्राइटेस्ट projector मिल रहा है। और यार क्वालिटी मुझे इसकी काफ़ी अच्छी लगी। अगर आप इस तरह का बजट आपका है और आप एक बढ़िया projector लेना चाहते हैं तो इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने दे रखा है, चेकआउट कीजिए। कोई सवाल है तो कीजिए कमेंट। मिलूंगा अगले वीडियो में कुछ और गैजेट्स के साथ।